हलो फ्रेंड्स मैसल प्रिया सैनी और मैं आप सभी का अपने चैनल जलनी ओफेम में बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ गाइस आज मैं आपके लिए काफी इंपोर्टेंट टॉपिक पर ये वीडियो लेकर आई हूँ वैसे पहले भी आपको जो ऐसे है इस पर वीडियो प्रोवाइड करा दी गई थी बट बहुत सारे बच्चों का इशू था कि मैं उसमें हमें धंग से क्लियर नहीं हो रहा है काफी स्क्रिन छोटी हो रही थी वो कुछ टेक्निकल इशू की वज़े से ऐसा हो रहा था बच्चों तो आज मैं क्लियर ली ये वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ और आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी और आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज दोस्तों प्लीज प्यारे बच्चों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो को लाइक करें और जादा जादा शेयर कर मुझे अपना सपोर्ट दे तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो मॉय विजन फॉर इंडिया इन टूटाऊजन फॉटि सेवन ऐसे कि मेरा क्या विजन है मतलब मेरी क्या कह सकते हैं अग तरह से जब हम सपना देखते हैं तो हम सपना देखते हैं इन फुचर ऐसा होगा ऐसा होगा तो वही चीज आपको लिखनी है कि आपका भारत 2047 में कैसा होगा 2047 में कैसा होगा अपना vision लिखना है, अपना opinion लिखना है, अपना सपना लिखना है तो starting आप एक quotation से करेंगे कोटेशन है, developing to developed it is the journey of nation, I to me and my to our is the key of mission 47 is the key of mission 47 तो developing से developed, मतलब विकास शील से विक्सित is the journey of nation, हमारी जो जर्नी है वो विकास शील से विक्सित देश बनाने की है I to me, I say me में change करने की and my to our मेरे से हमारे में बदलने की is the key of mission 47 मतलब किसी के अंदर मैं की भावना नहीं रहे हमारे की भावना रहे, हम की भावना रहे तो यही हमारा mission है 2047 का ठीक है, अब quotation से हमने अपने ऐसे कोई attractive starting दे दी है अब आगे क्या लिखेंगे, वो देखिए India is celebrating 75th year of independence जो भारत है वो अपना 75 year independence मना रहा है Everyone has dream to make her country big and democratically successful हर एक चाहता है कि उसका देश successful बने हर एक का यह dream होता है कि उसका country सबसे बड़ा सफलता पूर्वक बने a country where there is equality in all area एक ऐसा देश हो जहां पर हर जंग समानता हो and for all genders it witness progress और सभी जो लिंग भेदता है उसको पीछे चोड़ कर सभी समान हो like others दूसरों की तरह I also have a dream for my country दूसरों की तरह मेरा भी अपने देश के लिए एक सपना है and the way it should be so I can proud to live and the coming generation too ताकि मैं एक ऐसा भारत का निर्मान कर सकूँ जिस पे मुझे गर्व हो जो आने वाली generation हो उसको भी हमारे भारत के ऊपर हमारे देश के ऊपर गर्व हो year 2047 will be the landmark year to look at India through the prism of development, growth, gender, equality and employment and other factors तो जो भारत है 2047 तक हमें यहाँ पर अत्यधिक विकास करना है growth वृद्धी करनी है, gender equality लानी है बेरोजगारी को समाप्त करना है और other factors हैं जिनको भी सुधारना है what we dream is what we see सपना वही होता है जो हम देखते हैं similarly, how we visualize India of 2047 will determine the resolution will be adopt over the next 25 years तो 2047 में 25 years जो है वो बाकी है इसे हमें किस तरह से समारना है one who wants to see India free from हम चाहते हैं कि जो इंडिया है वो free हो किस से poverty, गरीबी से, unemployment यहां पर बेरोजगारी खतम हो जाए, mal nutrients हर किसी को portion मिले, corruption जो ब्रष्टाचार है वो खतम हो and other social levels और जो सामजिक पुराईया हैं उनको भी नस्ट हो, उनका भी विनाश हो over the next 25 year, इंडिया should transform into the powerful nation जो भारत है वो powerful nation में बदलना चाहिए both internally और externally, ऐसा नहीं है कि बहारी बदल जाए और अंदर से जो इसकी नीव है वो कमजोर पर जाए, नहीं internally और externally दोनों ही powerful nation हमारा जो इंडिया है वो बनना चाहिए गाईज अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो I request you कि please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें आगे देखते हैं, over this, our foremost target as a developing nation should be work and economic fronts and the making the economy stronger by the bringing in some major reforms और आगे जो हमारा strap है कि जो हमारा भारत है वो आर्थिक स्थिती से अच्छा बने ये आर्थिक स्थिती से major reforms develop करें beside the economic spheres there is a need to work towards the gender equality and the providing equal opportunities for the all eruption at the dear backward economic spheres को छोड़ कर अगर हम देखें तो यहाँ पर gender equality हो हर तरह की सुविधाए हर किसी वर्ग को उपलब्द हो और जो भारत है इसका बदलाव हम खुदी कर सकते हैं ये जर्णी जो है ये थोड़ी मुश्किल है लेकिन अगर हम साथ मिलकर united रहे आपस में संयुक्त रहे तो हर किसी हर किसी कह सकते हैं बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी हम सफल कर सकते हैं हर किसी सीड़ी को हम पार कर सकते हैं तो गाइद दिस इज अई से हाई होप आपको ऐसे पसंद आया हो